Hello friends, I T R filing का सीजन चल रहा है और कई लोगों ने अपने I T R file कर दिए हैं। अब I T R file करने के बाद वो अपने रिफंड का वेट कर रहे हैं। तो कई बार क्लाइंट का कॉल आता है कि सर इतना टाइम हो गया है I T R को फाइल किए हुए, बट अभी तक हमारा रिफंड पेंडिंग है और हमसे बाद में जिन लोगों ने फाइल किया है उनका रिफंड तो आ चुका है, तो सर हमारा क्यों नहीं आ रहा है। इस वीडियो में देखेंगे कि रिफंड पेंडिंग क्यों हो जाता है, हमें किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है, कितना टाइम लगता है रिफंड आने में और कैसे हम रिफंड प्रोसेसिंग को थोड़ा सा तेज कर सकते हैं, स्पीड अप कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखेंगे, देखिए I T R जब तक प्रोसेस नहीं होगा तब तक आपका रिफंड आएगा ही नहीं। और जनरली I T R processing होने में दस से तीस दिन, टेन टू थर्टी डेज का टाइम लग जाता है। और जो नील के I T R होते हैं वो तो सेम डे प्रोसेस हो जाते हैं कई बार, बट हाँ जनरली जो टाइम होता है, एवरेज टेकिंग टाइम जो है वो टेन टू थर्टी डेज का होता है। इसमें आपका I T R process हो जाता है और I T R process होने के आप कह सकते हो एक हफ्ता या दस दिन के अंदर रिफंड क्रेडिट हो जाता है। तो जनरली आपको इतना वेट तो करना ही करना है। अच्छा, उसके बाद हम ये देखेंगे कि सर हम रिफंड को कैसे प्रोसेस करवा सकते हैं, हमें क्या-क्या चीज़ें करनी है जिससे हम जो है रिफंड को तेज़ी से स्पीड अप कर सकें, हमारी प्रोसेसिंग I T R की तेज़ी से हो सके। सबसे पहले देखिए हमें किन चीज़ों का ध्यान रखना है, किन रीज़न की वजह से जो है वो रिफंड डिले होता है। एक जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जो रिसेंट में अभी बैंक का मर्जर हुआ था, अगर आपका बैंक अकाउंट किसी ऐसे बैंक में है जो किसी दूसरे बैंक में मर्ज हुआ है, जैसे for example Allahabad bank Indian bank में मर्ज हुआ था, सेम चीज है केनरा बैंक ये मर्ज हुआ था पंजाब नेशनल बैंक में, ऐसे ही कई सारे बैंक मर्ज हुए थे। तो अगर आपका बैंक भी किसी दूसरे बैंक में मर्ज हुआ है तो फिर वहां का I F S C code change हो जाता है, कई बार एड्रेस चेंज हो जाता है, अकाउंट I D change हो जाती है। ये सबसे बड़ा रीजन है कि आपका रिफंड डिले हो सकता है। ये मैं आपको लिख के ले रहा हूं, तो आप अपना चेक करिए, अगर आपका बैंक कोई ऐसा बैंक है जो किसी और में मर्ज हुआ है तो रिफंड आपका डिले हो सकता है। अगर आपके पास कोई ऐसा बैंक है जो किसी में मर्ज नहीं हुआ था, जैसे एस बी आई हो गया, पी एन बी हो गया, बैंक ऑफ बड़ौदा हो गया, कोई प्राइवेट बैंक हो गया, तो अगर वो आप दे सकते हो ना तो वो आप दीजिए, रिफंड आपका जल्दी प्रोसेस हो जाएगा। मर्ज जो बैंक है उसमें रिफंड डिले हो रहा है। दूसरा, अगर आपकी कोई ओल्ड डिमांड है, पहले सालों में कोई डिमांड है, तो भी आपका रिफंड डिले होगा, because वो पहले डिमांड को एडजस्ट करेगा और फिर रिफंड को प्रोसेस करेगा। उसके अलावा तीसरा बेसिक रीजन है incorrect I T R. A I S, T I S, छब्बीस एस में इनकम कुछ और आ रही है, आपने I T R में कुछ और शो कर दिया है, अगर कुछ ना कुछ मिसमैच हुआ, कुछ ना कुछ इनकरेक्ट रिपोर्टिंग हुई, तो I T R processing भी डिले होगी और I T R processing delay होगी तो रिफंड भी आपका डिले हो जाएगा। तो इन बातों का ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए हम चलेंगे आपको पोर्टल पे लेकर, आपको प्रोफाइल सेक्शन पे जाना है और my bank account पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको देखना है कि आपका बैंक जो है वो वैलिडेटेड है या नहीं है। अगर बैंक अकाउंट वैलिडेटेड है वेल एंड गुड, ठीक हो गया जी। उसके बाद आइए यहाँ पर ऊपर और सर्विसेज में जाइए, यहाँ पर देखिए ऑप्शन आ रहा है रिफंड री इश्यू का, इसके ऊपर क्लिक करिए और क्रिएट रिफंड री इश्यू रिक्वेस्ट इस पे क्लिक करिए। अगर आपका रिफंड आके फेल हो चुका है तो यहाँ पर दिखा देगा, वरना यहाँ पर आपको लिख करके आएगा you have no refund failure. तो अगर कोई रिफंड फेलियर नहीं है तो आराम से बैठिए, रिफंड आ जाएगा। अगर रिफंड फेल हुआ है तो यहाँ पर आप फिर से रिक्वेस्ट रेज कर सकते हैं। ये दो, दो चीजें ध्यान देनी है। और फिर डिमांड कहाँ से चेक करना है आपको, पेंडिंग एक्शन में आना है, रिस्पॉन्स टू आउटस्टैंडिंग डिमांड में जाइए। यहाँ पर अगर अगर आपका कोई डिमांड है, ठीक है, जैसे यहाँ तो लिखा हुआ है नो रिकॉर्ड फाउंड, अगर आपके पास कोई डिमांड होगी तो यहाँ पर आ जाएगा। उसको आपको देखना है कि करेक्ट डिमांड है या इनकरेक्ट है। इनकरेक्ट है रिस्पॉन्स को सबमिट करिए, ठीक है, करेक्ट है तो उसको पे करिए। उसके बाद ही आपका रिफंड प्रोसेस होगा, उससे पहले रिफंड प्रोसेस नहीं हो सकता है। तो तीन चीजें हैं। उसके अलावा आप क्या कर सकते हो, यहां पर जाकर के आप ग्रीवेंस भी रेस कर सकते हो। सब कुछ आपने देख लिया, रिफंड फेलियर नहीं है, बैंक वैलिडेटेड है और कोई आउटस्टैंडिंग डिमांड भी नहीं है, तो फिर आप यहां पर आके रिफंड की रिक्वेस्ट भी रेस, मतलब ग्रीवेंस भी रेस कर सकते हो। तो ये चार काम आप करोगे तो आपका रिफंड जल्दी प्रोसेस होने के चांसेस बहुत हाई हो जाएंगे। एंड इन चीज़ों का आप ध्यान रखिए। इसमें मैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको बताऊंगा वो है बैंक मर्जर। ये अब आपको कहीं एक्ट में नहीं लिखा है, कहीं रूल में नहीं लिखा है, ये मैं आपको अपने प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ। मैंने इतने I T R file करे हैं, जिन जिन क्लाइंट का बैंक अकाउंट किसी ऐसे बैंक में है जो मर्ज्ड हुआ है किसी में, वहां पर रिफंड डिले हो रहा है। लास्ट ईयर भी हुआ था और इस बार भी जो मैंने फाइल किया है इस ईयर भी रिफंड डिले हो रहा है। तो ये वो चीज़ें थी जो हमें I T R refund से रिलेटेड ध्यान में रखना है। कैसा लगा ये वीडियो हमें ज़रूर बताइएगा और ऐसे ही इंटरेस्टिंग एंड इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे channel C A Mitra twenty four को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले नॉलेजेबल वीडियो में।